हेलो गाइज, आज हम पढ़ने वाले हैं History of English literature को, और इसको आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में पढ़ेंगे, एक स्टोरी की तरह पढ़ेंगे। क्योंकि अगर देखा जाए History of English literature जो है अपने आप में काफ़ी ब्रॉड टॉपिक है। पूरी History of English literature को एट मेजर पीरियड्स में डिवाइड किया गया है और उसके भी अंदर बहुत सारी सेवरल एजेज हैं, और एक एज के ख़त्म होने में और नई एज के शुरू होने के बीच में छुपी होती है एक कहानी। तो हम इन्हीं छोटी-छोटी कहानियों के माध्यम से पूरी History of English literature को कनेक्ट करेंगे और बहुत मज़ा आएगा आपको इन कहानियों को सुनने में, क्योंकि ये कहानियाँ अपने आप में ही बहुत इंटरेस्टिंग है। और जब भी आप कोई चीज़ कहानी की तरह पढ़ते हैं तो आप चीज़ों को कनेक्ट कर पाते हैं, चीज़ों को रिलेट कर पाते हैं और आपको जो क्रोनोलॉजी है उसको भी याद रखने में आसानी होती है। तो मज़ा आएगा आपको इस वीडियो में, आप बस एंड तक बने रहिए। अब अगर शुरू करें तो लिटरेचर होता क्या है? It is nothing but the reflection of life and the mirror of the society. Literature कुछ नहीं है, जीवन की परछाई है, समाज का आईना है। जिस दौर में जो भी लिटरेचर लिखी गई थी वह उस दौर की जीवन शैली जो होती है, समाज की जो अच्छाइयाँ और बुराइयाँ होती हैं उनको दर्शाती है। जैसे अगर हम बात करें चार्ल्स डिकेंस के नॉवेल्स की या थॉमस हार्डी के नॉवल की, तो उसमें जो विक्टोरियन लाइफ स्टाइल था उसकी जो शैडो है, उसकी जो परछाई है वो आपको उनके नॉवेल्स में दिखेगी। चार्ल्स डिकेंस ने अपने नॉवेल्स में जो लंदन की नेगेटिव साइड थी, अच्छी साइड तो सबको पता होती, जो नेगेटिव साइड थी जहाँ पे एक्सप्लॉइट किया जाता था पुअर पीपल को, जो चाइल्ड लेबर थी, जो वीक लॉज थे। इसी तरह अगर हम थॉमस हार्डी के नॉवेल्स की बात करें तो उन्होंने विक्टोरियन जो कॉम्प्रोमाइज़ था उसको एक्सपोज किया है। एक तरफ तो लोग अच्छे होने का दिखावा कर रहे हैं और दूसरी तरफ पुअर को एक्सप्लॉइट भी कर रहे हैं। उनकी हीरोइन के माध्यम से उन्होंने जो पैथेटिक कंडीशन थी वुमेन की उनके टाइम में, वो उन्होंने अपने नॉवेल्स में रिफ्लेक्ट की थी। इसी तरह अगर आप हिंदी लिटरेचर में भी अगर मुंशी प्रेमचंद को पढ़ेंगे तो आपको उसमें ब्रिटिश भारत की जो ग्रामीण जीवन था और जो सिटी लाइफ थी, दोनों की तस्वीर जो है वो आपको उनके नॉवेल्स में देखने को मिलेगी। लेकिन जो इनिशियली जो लिटरेचर लिखा गया था वो लिखा गया था for the entertainment of people, लेकिन टाइम के साथ साथ चीज़ें चेंज हुई और लोगों ने इसे as a mean of reform भी यूज़ करना शुरू कर दिया। जैसे कि आज के टाइम में भी और पहले के टाइम में भी काफ़ी सारे जो ऑथर्स थे, राइटर्स थे, पोइट्स थे, नॉवलिस्ट थे, वो ऐसे आए जिन्होंने लिटरेचर को as a mean of reform use किया। समाज सुधार के लिए उन्होंने साहित्य का सहारा लिया और काफ़ी हद तक वो सक्सेसफुल भी हुए। कई लोगों ने इसका नेगेटिव वे में यूज़ किया, कई लोगों ने पॉजिटिव वे में यूज़ किया, लेकिन रिफॉर्म के पर्पज़ से लिटरेचर का यूज जो है वो कई सदियों से होता आ रहा है। जितने भी वर्क्स हैं लिटरेचर के, they have given us insight into the issues and trends prevailing at that time. जो उस समय जो भी इशूज या ट्रेंड्स जो चल रहे होते थे उस दौर में, उनकी जो एक गहरी पहुँच है वो लिटरेचर हमको देता है। अगर बात करें English Literature की तो इसका जो इमरजेंस हुआ था that was with the beginning of the history of English people. तो अगर बात करें लिटरेचर यूँ ही नहीं आ गई, जो English Literature है वो ऐसे ही एग्जिस्टेंस में नहीं आ गई, ये इमर्ज हुई थी with the history of English people. अब ये english पीपल कैसे एग्जिस्टेंस में है? क्या इंग्लैंड एक हमेशा से एक ऐसा देश था कि अब जो english पीपल थे वो हमेशा से एग्जिस्ट करते थे? तो ऐसा नहीं था। अगर बात करें उस लैंड की जिसको आज हम इंग्लैंड के नाम से जानते हैं, तो उस पर सबसे पहले जो इन्वेड किया था वो किया था रोमन फोर्सेस ने। And the Roman forces stayed there till 450 AD. उसके बाद जो रोमन फोर्सेस थी उन्होंने विड्रॉ करना चालू कर दिया। उसके बाद जो स्मॉल स्मॉल माइग्रेटिंग बैंड्स थे फ्रॉम द नेबरिंग कंट्री या नेबरिंग रीजन, उन्होंने इन्वेड करना शुरू कर दिया ब्रिटेन को। जैसे कि जूट्स आए थे डेनमार्क से, सैक्सन्स आए थे जर्मनी से। तो इन सारे ही लोगों ने वहाँ पे इंग्लैंड में अलग अलग कॉलोनी जो है वो इस्टेब्लिश करना शुरू कर दी। जो सैक्सन्स थे वो इनमें से सबसे ज़्यादा डोमिनेंट फोर्स थी और उन्होंने जो कॉलोनी इस्टेब्लिश की थी वो थी ससेक्स और वेसेक्स। यहाँ तक कि इंग्लैंड का जो पहला किंग है वो भी वेसेक्स से ही आता है। तो इनिशियली तो ये जो जितने भी इन्वेडर्स थे ये फॉरेन एलिमेंट थे इंग्लैंड में, लेकिन ये धीरे धीरे इंग्लैंड की जो नेटिव पीपल थे उनके साथ ये मर्ज हो गए और ये अपने आप को भी वहाँ का ही कंसीडर करने लगे। तो ये जो लोग थे ये एंग्लो सैक्सन कहलाए और एंग्लो सैक्सन जो हैं वही जो english पीपल हैं उनके एंसेस्टर माने जाते हैं। जैसे हमारे एंसेस्टर जो हिंदू रिलीजन जो लोग फॉलो करते हैं उनके एंसेस्टर जो हैं वो आर्यंस माने जाते हैं। ऐसी जो english पीपल थे उनके एंसेस्टर जो थे वो एंग्लो सैक्सन्स थे। तो यहाँ से जो है एक जो हिस्ट्री है english पीपल की वो बिगिन हुई थी। और जो लैंग्वेज जो वो अपने साथ लाए थे एंग्लो सैक्सन, तो उन्होंने उसको लैटिन और कुछ अदर वर्ड्स में मर्ज करके जो एक लैंग्वेज बनी थी उसको ओल्ड english लैंग्वेज के नाम से जाना जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जो भी लिटरेचर है it refers to all the literary work, इसमें novel, short story, poem, fiction, non fiction, play सब कुछ इंक्लूड है। वो सारी चीज़ें जिन्हें english में कंपोज किया गया। ऐसा नहीं है English Literature बस उसी को कहते हैं जो english लोगों के द्वारा लिखी गई, ऐसा नहीं है। जितनी भी सारी चीज़ें चाहे वो वर्ल्ड में कहीं पे भी हों जो english में कंपोज की गई हैं वो सारा जो कंटेंट है वो English Literature के अंदर आता है। अब जैसा कि हमने अभी देखा कि जो मेजर एट पीरियड्स में डिवाइड है ये लिटरेचर, एंग्लो सैक्सन है, एंग्लो नॉर्मन है, वेनिसा है, द नियो क्लासिकल पीरियड है, रोमांटिक पीरियड है, विक्टोरियन है, मॉडर्न है एंड कॉन्टेम्प्रेरी है। तो ये एट मेजर पीरियड्स में डिवाइड है ये लिटरेचर और इसके अलावा इसमें कई सारी सेवरल एजेज भी इंक्लूड हैं। तो इनको हम पढ़ेंगे आज बहुत ही अच्छे से, बहुत ही डिटेल में और एक कहानी के माध्यम से पढ़ेंगे। बीच बीच में मैं आपको छोटी छोटी कहानियाँ सुनाता रहूँगा जिससे आप चीज़ों को कनेक्ट कर पाएंगे और बहुत मज़ा आएगा आपको आज की क्लास में। तो सबसे पहले अगर हम शुरू करें तो वो है Anglo Saxon period. Anglo Saxon period जो रहा था वो रहा था 450 एडी से 1066 एडी तक। अब जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है, जो एंग्लो सैक्सन्स थे they were the ancestors of the English race. After the fall of the Western Roman Empire, जो रोमन एम्पायर था जब उसका फॉल हुआ तो रोमन फोर्सेस ने विड्रॉ करना चालू कर दिया।
और जो ट्राइब्स थे, जो नेबरिंग रीजन से, उन्होंने इन्वेड करना चालू कर दिया था। जैसे कि एंजल्स आए थे, सेक्सन्स आए थे, ज्यूट्स आए थे। They saw an opportunity to fill the power gap and started migrating to Britain. तो जब रोमन फोर्सेस चली गई तो उन्होंने पावर गैप को फिल करने के लिए उन्होंने ब्रिटेन के अंदर माइग्रेट करना शुरू कर दिया। उन्होंने अपनी कॉलोनीज इस्टेब्लिश की और ये फाइनली वहीं पे जाके बस गए और बाद में वहाँ की नेटिव आइडेंटिटी जो थी वो उसके साथ मर्ज हो गए और ख़ुद भी वहीं के बन गए। तो these people brought their language with them और जो एंग्लो सैक्सन थे उन्होंने जो उनकी लैंग्वेज थी तो उसको कुछ लैटिन वर्ड्स और सेल्टिक वर्ड्स के साथ मिलके जो एक नई लैंग्वेज फॉर्म हुई उसका नाम था ओल्ड english. तो जो ओल्ड english है वो अब नहीं पढ़ी जाती है, उसके जो वर्ड्स हैं वो ऑब्सोलेट हो गए हैं और प्रचलन में नहीं है, they are no longer in use. और इसके साथ ही जो मिडिल english जो शेक्सपियर के टाइम है, एलिजाबेथन एज के टाइम है, जो ओल्ड english के बाद आई थी, उसके भी काफ़ी ज़्यादा वर्ड जो हैं वो अब यूज में नहीं है। अब जो हम english पढ़ते हैं वो है मॉडर्न english और हम काफ़ी नए वर्ड पढ़-, पढ़ते हैं जो पुराने वर्ड्स हैं। अगर हम आज ओल्ड english पढ़ने बैठेंगे तो शायद ही हमें कुछ समझ में आएगा और हम हार्डली ही उसे पढ़ पाएंगे क्योंकि जो वर्ड्स हैं वो अब यूज नहीं किए जाते हैं। तो जो एंग्लो सैक्सन पीरियड था लिटरेचर में, it was very diverse and includes epic poetry, religious text, historical chronicles and riddles. और ये सारी ही चीज़ें किसमें लिखी गई थी? ओल्ड english में लिखी गई थी। जो एंग्लो सैक्सन पोइट्री थी that was mostly sung instead of written, मतलब वो मोस्टली गाई गई थी लिखने के बजाय। ऐसा इसलिए था, पहले तो एक तो जो आपको पता होगा पहली जो प्रिंटिंग प्रेस है उसका इन्वेंशन हुआ था 1476 में बाई विलियम कैक्सटन। तो उसके पहले जितने भी टेक्स्ट थे वो सारे लिखे ही जाते थे हाथ से, ना कि उनको छापा जाता था। पहली चीज़ तो ये थी। और हम एक बहुत ही पुराने टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं तो उस टाइम पे पोइट्री लिखी भी नहीं जाती थी, हाथ से भी नहीं लिखते थे ज़्यादातर लोग उसको। जो एक होता है ना वो सॉन्ग वाला ट्रेडिशन, लोग जगह जगह जाते हैं गाते हैं, तो इस तरह से वो लोगों में फैल जाता है। तो इस तरह का कुछ ट्रेडिशन उस टाइम पे चला करता था। That's why there are very few remnants left of it. बहुत कम ही रेमनेंट्स मतलब होता है अवशेष इसके बचे हैं। इन सब में जो सबसे फेमस वन है that is Beowulf, और ये english की जो है पहली एपिक पोएम भी कंसीडर की जाती है। बेओवुल्फ जो थी वो narrates a tale of adventures of the Beowulf, a brave hero. After embracing Christianity क्या हुआ, एंग्लो सैक्सन जो थे they began to write religious poetry. देखो हुआ क्या था, ऐसा नहीं था क्रिश्चियनिटी हमेशा से ही वहाँ पे थी। क्रिश्चियनिटी जो थी वो इंट्रोड्यूस की गई during the end of the six century and वो भी इंट्रोड्यूस की गई थी शायद सेंट कोलम्बा द्वारा। तो जब क्रिश्चियनिटी इंग्लैंड में आई, एंग्लो सैक्सन्स को पता चला इस रिलीजन के बारे में, और जब उन्होंने इसको एम्ब्रेस किया उसके बाद उन्होंने रिलीजियस जो लिटरेचर है, पोइट्री है, वो लिखना चालू कर दी। तो जो मोस्ट फेमस रिलीजियस पोइट थे एंग्लो सैक्सन पीरियड के, दे वर केडमॉन एंड साइनवुल्फ। इसके अलावा जो फेमस एंग्लो, एंग्लो सैक्सन एक किंग रहे थे जिनका नाम था अल्फ्रेड द ग्रेट, बहुत ही फेमस एंग्लो सैक्सन किंग है। इन्होंने क्या ट्रांसलेट किया था एक famous Latin chronicle in English. अब अगर बात करें इस टाइम के सेकंड फेमस प्रोज राइटर की तो वो थे एल्फ्रिक, और वो प्रीस्ट भी थे, और उनकी जो मोस्ट फेमस राइटिंग है उसमें इंक्लूड है lives of the saints, homilies and grammar. तो यहाँ पे जो है वो एंग्लो सैक्सन पीरियड जो है वो ख़त्म हो जाता है। अब हम बात करते हैं उस कहानी की, उस वजह की जिस वजह से एंग्लो सैक्सन पीरियड जो था वो ख़त्म हुआ था। तो इसके लिए हम बहुत ज़्यादा डीप में तो नहीं जाएंगे, लेकिन एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाऊंगा। तो एक सेकंड लास्ट किंग थे एडवर्ड द कन्फेसर। अब हुआ क्या था, उन्होंने अपना most of the time spend किया था नॉर्मैंडी फ्रांस में। नॉर्मैंडी एक जगह है in the north of the France, तो वहाँ पे उन्होंने अपना most of the time spend किया था because of the Danish invasions. लेकिन बाद में क्या हुआ, डेनिश जो थे वो चले गए और एक पीसफुल रिस्टोरेशन हुआ मोनार्की का, और जो एडवर्ड है वो वापस लौटे England as the king of the England. लेकिन हुआ क्या, एडवर्ड का कोई भी लीगल हेयर नहीं था जो उनको सक्सीड कर सके after his death as the king of England. तो ये क्वेश्चन उठने लगा कि एडवर्ड के बाद राजा बनेगा कौन। तो ये एक छोटी सी कहानी है कि जो William the Duke of Normandy है उसने एक बार एडवर्ड को विजिट किया था इंग्लैंड में, और उस टाइम एडवर्ड ने प्रॉमिस किया था विलियम से कि वो उसे अपना सक्सेसर नॉमिनेट करेगा। लेकिन क्या वाकई में ऐसा हुआ था या नहीं हुआ था, इसके पीछे अभी भी डाउट्स हैं और किसी को क्लियर नहीं पता है कि क्या हुआ था। लेकिन लोग ऐसा मानते हैं कि एडवर्ड ने विलियम को अपना सक्सेसर जो है वो नॉमिनेट किया था। इधर एक और पावरफुल पर्सन था इंग्लैंड में जिसका नाम था हैरोल्ड गॉडविनसन, जो कि एडवर्ड की जो वाइफ थी, जो क्वीन थी, उसका भाई था। अब एडवर्ड की तो डेथ हो गई और जो हैरोल्ड था, जो क्वीन का ब्रदर था, उसने जो है वो थ्रोन क्लेम कर दिया और वो बैठ गया इंग्लैंड की राजगद्दी पर और बन गया किंग ऑफ इंग्लैंड। अब ये जो बात थी वो William the Duke of Normandy को नागवारा गुजरी और वो निकल पड़ा अपनी आर्मी लेके इंग्लैंड उसको इन्वेड करने और अपना थ्रोन लेने। अब इससे पहले हुआ ये था, जब विलियम जो था वो इंग्लैंड पहुंचा तो उससे पहले जो हेरोल्ड था वो पहले ही एक बैटल में इंगेज था और वो बैटल वो जीता भी था। लेकिन इस कारण से उसकी जो आर्मी थी वो काफ़ी कमज़ोर पड़ गई थी, वो भी थक हार गया था। और उसके बाद जब उसने विलियम को फेस किया, विलियम को उसने जिस जगह पे फेस किया था उसका नाम था हेस्टिंग्स, और इसे बैटल ऑफ हेस्टिंग्स के नाम से भी जाना जाता है। और ये हुआ था 1066 में। तो उस बैटल में जो हेरोल्ड था वो मारा गया और विलियम जो था वो विजयी साबित हुआ। उसके बाद विलियम ने सक्सीड किया हेरोल्ड को as the king of England और उसको विलियम द कॉन्करर नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरह शुरू हुआ जो इंग्लैंड में एक नॉर्मन एरा था वो बिगिन हुआ, क्योंकि नॉर्मंडी से आए थे तो ये लोग नॉर्मन्स कहलाए। अब इन्होंने एंग्लो सैक्सन्स पे बाद में बहुत ज़्यादा अत्याचार किया, उन्हें दबाया, उनकी लैंग्वेज को दबाया। तो वो हम आगे पढ़ेंगे एंग्लो नॉर्मन पीरियड में। अब अगर बात करें एंग्लो नॉर्मन पीरियड की तो it was between 1066 and 1500 AD। अब हम बात करते हैं नियो क्लासिकल पीरियड की, that was between 1660 and 1798। अब सबसे पहले तो ये जानते हैं ये नियो क्लासिकल पीरियड था क्या। इस समय के जो राइटर्स थे, पोएट थे, ऑथर्स थे, उन्होंने इंटरेस्ट लेना शुरू किया क्लासिकल स्टडीज़ में और इनकी जो राइटिंग्स थी वो मिलती जुलती थी क्लासिकल लिटरेचर से, इसीलिए इस पीरियड को जाना गया नियो क्लासिकल के नाम से। अब इसमें कई सारी एजेज हैं, तीन चार एजेज हैं, हम उनको बारी बारी से पढ़ेंगे। तो शुरुआत होती है रिस्टोरेशन एज से। अब रिस्टोरेशन एज जैसा कि अभी मैंने बताया, इंग्लैंड में मोनार्की थी वो रिस्टोर कर दी गई and Charles second return to England as the new king of the England. तो इसीलिए इसको हम रिस्टोरेशन पीरियड के नाम से जानते हैं। अच्छा, इसको हम एज ऑफ ड्राइडेन के नाम से भी जानते हैं because John Dryden was the major significant literary figure of this age. तो चलिए शुरू करते हैं, पहले हम इस एज को पढ़ते हैं। The period from 1660 to 1700 is called the restoration period because the monarchy was restored in England and Charles second came back to England from his exile in France and became king. तो इस एज को हम एज ऑफ ड्राइडेन भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं ये अभी आपको बताया था। अब अगर हम बात करें रिस्टोरेशन पोइट्री की, so it was completely realistic and satirical. मतलब ये जो इस टाइम की पोइट्री थी वो कैसी बन गई थी, रियलिस्टिक बन गई थी और इसमें सटायर्स का बहुत ज़्यादा प्रयोग हुआ था और ज़्यादातर पोइट्री जो थी वो हीरोइक कपलेट्स में लिखी गई थी। अगर बात करें हीरोइक कपलेट्स की तो इसके जो फाउंडर हैं, इन्वेंटर हैं, वो कौन है, वो हैं जॉफ्री चौसर, जिनको अभी अभी हमने पढ़ा था। ड्राइडेन भी इसके एक अच्छे खासे मास्टर थे। अब अगर ड्रामा की बात करें इस एज की, तो comedy of manner was the most famous form of drama during the restoration period. It portrayed the sophistical life of society's dominant class. और अगर मोस्ट पॉपुलर ड्रामेटिस्ट की बात करें इस एज की तो वो थे विलियम कॉन्ग्रीव। इसी तरह इस एज के जो फेमस प्रोज राइटर थे वो थे John Bunyan, John Tilstone, William Temple, Thomas Sprat, Viscount Halifax. और beside Dryden, John Bunyan was the significant prose writer of this age. His most famous work is the Pilgrim Progress. John Bunyan भी एक बहुत ही अच्छे प्रोज राइटर रहे हैं इस एज के। उनका जो वर्क है पिलग्रिम प्रोग्रेस, वो भी एक अपने आप में बहुत अच्छा वर्क है। अगर आपको टाइम मिले कभी पढ़ना। इसमें कहानी है एक करेक्टर क्रिश्चियन नाम की, जो कि एक सेलेस्टियल सिटी तक जो उसकी जर्नी है, उसकी, उसका जो डिस्क्रिप्शन है वो इस पूरे वर्क में है। और इसके बाद जो एक नई एज आई थी वो थी ऑगस्टन एज। इसको एज ऑफ पोप के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि जो अलेक्जेंडर पोप थे वो एक बहुत ही सिग्निफिकेंट मेजर लिटरेरी फिगर थे इस एज के। अच्छा, इस एज में एक नई बात और हुई थी, वो थी एक नई सेंचुरी की शुरुआत हो रही थी। और इस सेंचुरी में एक जो नई बात थी वो थी origin and development of novel. Actually जो ओरिजिन और डेवलपमेंट ऑफ नोवेल जो हुआ था वो बेसिकली एटीन सेंचुरी में ही हुआ था। ऐसा नहीं है इससे पहले नोवेल की तरह वर्क लिखे नहीं गए थे। जैसे अगर हम बात करें थॉमस नैश का द अनफॉर्चुनेट ट्रैवलर, जो कि एलिजाबेथन एज में लिखा गया था, इसी तरह वेनिसा पीरियड में मूर का जो यूटोपिया था वो लिखा गया था। तो इस तरह के नॉवलिस्टिक वर्क पहले भी लिखे गए थे, लेकिन एक जो प्रॉपर नॉवल फॉर्म थी वो इमर्ज हुई थी एटीन सेंचुरी में। अच्छा, नॉवल फॉर्म के इमर्ज होने की वजह क्या थी, इसके ओरिजिन की वजह क्या थी, वो थी राइजिंग मिडिल क्लास। उसमें मिडिल क्लास जो थी वो तेज़ी से बढ़ रही थी और दूसरा था decline in the poetry and drama. जो पोइट्री और ड्रामा था वो लिखा जाना बहुत ही कम हो गया, एक तरह से उसमें रैपिड डिक्लाइन आया था, क्योंकि जैसा मैंने ड्रामा का तो आपको बताया था, ड्रामा अचानक से थिएटर बंद हो गए, उसके बाद तो ड्रामा में बहुत तेज़ी से जो डिक्लाइन आया। पोइट्री भी जो थी वो लिमिटेड टॉपिक पे ही बन गई। जैसे मैंने आपको बताया था नियो क्लासिकल एज में जो पोइट्री थी वो ज़्यादातर रियलिस्टिक चीज़ों पे ही लिखी जाती थी, ज़्यादातर रेशनल और रीजन का प्रयोग करके ही पोइट्री लिखी जाती थी। मतलब बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं थी पोइट्री में और ये जनरली फोकस्ड थी हाई क्लास पे, कॉफ़ी हाउसेस तक ही सीमित थी। तो इस तरह से जब पोइट्री का डिक्लाइन हुआ तो लोगों ने प्रोज को पढ़ना शुरू किया, क्योंकि जो मैगजीन्स थी उनका डेवलपमेंट भी बहुत बड़ी वजह थी नॉवल के इमरजेंस में। लोगों ने कॉफ़ी हाउसेज जाना शुरू किया, मैगजीन्स पढ़ना शुरू किया, वहाँ पे पीरियोडिकल्स पढ़ना शुरू किया और इसी के साथ नॉवल जो था, एक नॉवल नई लिटरेरी फॉर्म की तरह उभर के आई। और उसमें जो मेजर जो फिगर थे नॉवल लिखने के वो थे Defoe, Richardson, Smollett, Fielding and many others. तो डैनियल डिफोए थे, सैमुअल रिचर्डसन थे, टॉमस स्मॉलेट, हेनरी फील्डिंग, इन लोगों ने बहुत सारे नॉवल लिखे और एक्चुअली लोगों को पसंद भी आए। जो नियो क्लासिकल एज है उसको एज ऑफ प्रोज भी कहा जाता है, प्रोज एंड विजन कहा जाता है, क्योंकि पहली चीज़ तो जो भी कुछ इसमें लिखा गया उसमें हर चीज़ के पीछे लॉजिक था, रीजन था, रेशनैलिटी थी। और सेकेंड चीज़, इस एज में प्रोज जो है उसका डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से हुआ। All these writers laid the secure foundation of this new form. अगर बात करें इस एज के फेमस पोइट्स की, so they were Alexander Pope, Matthew Prior, John Gay, Edward Young and others. तो अभी हमने जाना कि न्यू क्लासिकल एज में प्रोज का डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से हुआ, जो अब तक जो बाकी की एज थी, जो फोकस्ड थी ड्रामा और पोइट्री पे, तो ये पहली ऐसी एज थी जहाँ पे प्रोज ने एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट अपने आप में किया। अब बात करें अगर एज ऑफ जॉनसन की, it was between 1744 and 1784। तो इसमें हुआ क्या था, एज ऑफ जॉनसन इसलिए फेमस है, इसको एज ऑफ ट्रांजिशन भी बोलते हैं, क्योंकि इस एज में एक जो चेंज था, एक जो शिफ्ट था, वो दिखना शुरू हो गया था। और वो शिफ्ट कहाँ से कहाँ तक था, वो था नियो क्लासिज्म जो था उससे जो शिफ्ट था रोमांटिसिज्म तक। मतलब जो नियो क्लासिकल एज थी वो धीरे धीरे ख़त्म हो रही थी और एक नया एरा बिगिन हो रहा था, वो था रोमांटिक एरा। अच्छा, ऐसा हो क्यों रहा था? लोग जो थे वो परेशान हो गए थे नियो क्लासिकल लिटरेचर से। जो नए ऑथर, नए राइटर आना शुरू हुए, उन्होंने नियो क्लासिकल जो रूल्स थे उनको ठुकरा दिया, क्योंकि जो नियो क्लासिकल लिटरेचर पूरा बेस्ड था विजन पे, मतलब हर चीज़ के पीछे लॉजिक होना चाहिए, चीज़ें रियलिस्टिक होनी चाहिए और इमेजिनेशन की कोई भी जगह नहीं थी। इमेजिनेशन की जगह, जैसे मैं आपको एक सॉन्ग का एग्जांपल देता हूँ, मैंने पूछा चाँद से, चाँद ने कहा, इस तरह का कुछ सॉन्ग है, तो अगर उसमें जैसे नियो क्लासिस्ट होते वो कहते चाँद कैसे कुछ कह सकता है, ये एकदम इलॉजिकल बात है। लेकिन जो रोमांटिक्स थे उन्होंने हर चीज़ पे लिखना चालू किया, पेड़ पे, पत्ती पे, फूल पे, नदियों पे, झीलों पे, पहाड़ों पे, बादलों पे, हर चीज़ पे, सेलेस्टियल चीज़ों पे, हर चीज़ पे उन्होंने लिखा। इवन उन्होंने जो आम जनता थी, कॉमन पब्लिक थी, उससे कनेक्ट किया, गाँव की लैंग्वेज में लिखा, सिंपल लैंग्वेज में लिखा, क्योंकि जो नियो क्लासिस्ट थे उनकी जो लैंग्वेज थी वो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, हाई क्लास तक सीमित थी, कॉफ़ी हाउसेस तक सीमित थी, पॉलिटिक्स तक उनकी जो लैंग्वेज थी वो लिमिटेड थी। तो वो आ, जो कॉमन लोग होते हैं उनकी समझ में नहीं आते थे, उनके जो लिटरेचर थे, उनके जो वर्क थे। तो रोमांटिक्स जो थे वो लोगों से जुड़े, वो दूर दराज के इलाकों में गए, छोटी छोटी चीज़ों पे लिखा, लोगों से कनेक्ट कर पाए। तो लोगों को जो नई लिटरेचर थी वो बहुत ही पसंद आई और इस तरह एक नए एरा की शुरुआत हुई जो था रोमांटिसिज्म। जैसे अगर हम बात करें विलियम वर्ड्सवर्थ की, तो विलियम वर्ड्सवर्थ की एक पोम है डैफोडिल्स। तो डैफोडिल्स क्या थी? बेसिकली विलियम वर्ड्सवर्थ कहीं से गुजर रहे थे, उन्होंने लार्ज नंबर ऑफ डैफोडिल्स देखे, फ्लावर्स हैं एक तरह से डैफोडिल्स, और उन्होंने इस पर एक पूरी पोइट्री लिख दी। इसी तरह उन्होंने लीच गैदर पे एक पोइट्री लिखी जिसमें एक बूढ़ा था वो लीचेज कलेक्ट किया करता था। तो ये मतलब उन्होंने कॉमन लोगों से जुड़ी बातों पे पोइट्री लिखी, छोटी छोटी चीज़ों पे पोइट्री लिखी जिससे लोग जो थे वो कनेक्ट कर पाए। तो एक नया एरा बिगिन हुआ 1798 में जब एस टी कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ ने पब्लिश किया था अपना लिरिकल बैलेड। अब जो लिरिकल बैलेड था, चलो इसके बारे में बात अभी पढ़ेंगे थोड़ी देर में, पहले ये जो आप जॉनसन को करते हैं तो इसमें जैसा हमने देखा during this age cracks had begun to appear in the edifice of classicism and there were clear signs of revolt in the favour of romantic spirit. Due to romantic inclination we also call this age transition in the age of transition in the English literature. अब इस एज के जो प्रोमिनेंट प्रोज राइटर थे वो थे Samuel Johnson, Edmund Burke and Edmund Gibbon. अब बात करते हैं रोमांटिक पीरियड की। 1798 से 1837 एक छोटा सा पीरियड है, लेकिन बहुत ही सिग्निफिकेंट पीरियड है ये English Literature के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मैं आपको बता रहा था कि रोमांटिक एज की शुरुआत कैसे हुई थी। हुआ ये था, विलियम वर्ड्सवर्थ जो थे वो एक्सपेरिमेंट करना चाहते थे कुछ नया लिखकर। वो देखना चाहते थे कि अगर वो नियो क्लासिकल लिटरेचर से हटके कुछ लिखेंगे तो क्या लोग उसको पसंद करेंगे या नहीं करेंगे। तो विलियम वर्ड्सवर्थ और एफ टी कॉलरिज का एक जॉइंट वेंचर आया था 1798 में, और वो था लिरिकल बैलेड्स। उसमें 23 पोम्स थी कुल, जिसमें 19 जो थी वो लिखी गई थी विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा और 4 लिखी गई थी कॉलरिज के द्वारा। तो वो जो उनका नया वर्क था वो लोगों को बहुत पसंद आया और वो बहुत पॉपुलर हुआ, और इसी के साथ एक नए एरा की फाउंडेशन जो थी वो रखी गई, and that was romantic era. The most flourished period in the history of English literature is the Romantic period. It was the revolt against the classical school of 18th century. Wordsworth, Coleridge, Southey, Shelley, Keats, Byron belong to this period. जैसा कि अभी बताया ये रिवोल्ट था किसके अगेंस्ट, क्लासिकल लिटरेचर जो नियो क्लासिकल एज थी उसके अगेंस्ट। अब जो रोमांटिक एज थी that was basically the age of poetry. इसमें ज़्यादातर पोइट्री लिखी गई है। With the publication of lyrical ballads William Wordsworth and Coleridge introduced a new form of poetry. उन्होंने एक नई फॉर्म ऑफ पोइट्री को इंट्रोड्यूस किया in the opposition of poetry of the classical school. अब जितने भी रोमांटिक पोइट्स थे they focused on the simplicity of language and choose the language of the common people. Their poems usually dealt with the events of everyday life. अब इस एज के जो प्रोज राइटर थे उन्होंने भी ऑगस्टन स्टाइल को रिजेक्ट कर दिया और एक नई नॉवल फॉर्म जो थी वो इमर्ज होकर आई, that was Gothic novel. अच्छा, गॉथिक नॉवल क्या होता है? गॉथिक नॉवल जिसमें कुछ हॉरर सुपरनेचुरल टाइप के एलिमेंट्स हों, तो इस तरह की फॉर्म को क्या बोलते हैं? गॉथिक नॉवल बोलते हैं। अब धीरे धीरे रोमांटिक एज भी ख़त्म हुई और एक नई एज इमर्ज हुई, नया पीरियड शुरू हुआ, दैट वाज विक्टोरियन पीरियड। अच्छा, विक्टोरियन पीरियड जो था वो दो पीरियड्स में डिवाइड था। एक तो अर्ली विक्टोरियन पीरियड जो कि था 1837 से 1870 तक, और दूसरा था लेटर विक्टोरियन पीरियड जो था 1870 से 1901 तक।
तो जो अर्ली विक्टोरियन पीरियड था वो dominated by middle class supremacy. The great writer of this period are Robert Browning, Alfred Lord Tennyson, Charles Dickens, Matthew Arnold, Carlyle, Thackeray and Ruskin. All these poets, novelists and prose writers, in spite of their individual differences, exhibited the same approach to the contemporary issues. तो इन लोगों ने क्या किया था, जनरली जो जितने भी विक्टोरियन ऑथर थे, पोएट्स थे, राइटर थे, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक्सपोज किया था उस टाइम की विक्टोरियन सोसाइटी को अपने वर्क्स में। इनके इंडिविजुअल डिफरेंस थे आपस में, लेकिन सबका मोटिव यही था, उनकी अप्रोच सेम थी कंटेम्प्रेरी इशूज़ को लेकर। इसी तरह जो लेटर विक्टोरियन पीरियड में जो मोस्ट प्रोमिनेंट फिगर थे उनका नाम था Christiana Rossetti, Charles Swinburne, George Eliot, William Morris, Thomas Hardy, Oscar Wilde, Pater and others. तो ये राइटर्स थे। अगर इसमें रोसेटी की बात करें तो इन्होंने प्री राफेलाइट ब्रदरहुड की जो नींव थी वो रखी थी, इसको आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे जो विक्टोरियन एरा है वो ख़त्म होता है। इस एरा में बहुत कुछ हुआ था, बहुत सारी चीज़ें घटित हुई थी। इंग्लैंड ने बहुत तेज़ी से इसमें प्रोग्रेस भी की थी और इसके साथ साथ जो एक्सप्लॉयटेशन था पुअर का, लेबर क्लास का, वो भी बहुत ज़्यादा हुआ था। तो इसको एक्सपोज किया था जो इस टाइम के प्रोमिनेंट लिटरेरी फिगर्स थे उन्होंने अपने वर्क में। इसमें चार्ल्स डिकन्स जो हैं, मैथ्यू अर्नोल्ड हैं, टेनिसन हैं और थॉमस हार्डी हैं, वो आपके पीजीटी के सिलेबस में लगे हुए हैं जो आपको पढ़ने हैं। अब अगर बात करें मॉडर्न एज की, जो की थी 1901 से 1945 तक। From the beginning of the 20th century, the modern period in English literature, the most significant feature of the modern literature was that it opposed the general attitude of Victorian writers and people to life and its problem. इन्होंने क्या किया था, जो मॉडर्न राइटर्स थे उन्होंने जो विक्टोरियन एटीट्यूड था उसको अपोज किया कि ये लोग बस कुछ नहीं करते हैं, विक्टोरियन लाइफ है उसकी प्रॉब्लम्स के बारे में लिखते रहते हैं, प्रीच करते रहते हैं लोगों को, एक तरह से रिवोल्ट सा खड़ा कर रखा है। तो जो मॉडर्न राइटर्स थे वो उनका इन सबसे कोई लेना देना नहीं था, उन्हें बस अपने अंदर से जो इंस्पिरेशन मिलती थी वो उस पे लिखते थे, ना कि सोसाइटी में उन्हें कोई रिफॉर्म लाना था, चेंज लाना था, ऐसा उन्हें कुछ भी नहीं करना था। तो मॉडर्न पोइट्री जो थी that followed entirely different tradition from the romantic and Victorian tradition of poetry. अब जो जो मॉडर्न पोइट थे, they believe that the poet's business was to uniquely himself and to project his personality through the medium of his art. Poetry to them was a method of discovering oneself. उनका जो मॉडर्न पोइट थे वो बिलीव करते थे कि अपने आप को डिस्कवर करना है, ना कि सोसाइटी में चेंज लाना है। जैसे टी एस एलियट की बात करें, he was the chief representative of modern poetry, a greatest poet as well as a critic. Drama जो है उसने एक बहुत ही मेजर डिक्लाइन आया था इन दो सेंचुरीज में, लेकिन थोड़ा सा रिवाइवल आया था इस एज में। और इस एज के जो मेजर ड्रामेटिस्ट थे उनकी अगर बात करें, George Bernard Shaw and Oscar Wilde.
मॉडर्न जो नॉवल था वो थोड़ा सा रियलिस्टिक था एज वेल एज साइकोलॉजिकल भी था। Modern novelist in their works employed the stream of consciousness technique. अब ये स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक जो थी वो क्या थी? ये थी जो फ्लो ऑफ थॉट होता है उसके अकॉर्डिंग लिखते जाना, रुकना नहीं है, भले ही क्रोनोलॉजी की परवाह नहीं करनी है, जो भी आपके दिमाग में आ रहा है बस उस चीज़ पर लिख देना है, मतलब जो अपने थॉट्स का फ्लो है उसको होने देना है, रुकना नहीं है। इसी को बोलते हैं स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक। तो इसको एम्प्लॉय किया था अपने वर्क में जो मॉडर्न नॉवलिस्ट थे उन्होंने। इसी के साथ जो मॉडर्न नॉवलिस्ट हैं तो उसमें अगर मेजर फिगर की बात करें तो एच जी वेल्स आते हैं, एर्नोल्ड बेनेट आते हैं, हेनरी जेम्स आते हैं, जोसेफ कॉनरेड आते हैं, रुडयार्ड किपलिंग हैं, जॉन गैल्सवर्दी हैं, ई एम फॉरेस्टर हैं। तो गैल्सवर्दी आपके टीजीटी के ऑथर, टीजीटी के सिलेबस में लगे हुए हैं। अगर बात करें अदर राइटर्स की तो जेम्स जॉयस हैं, वर्जीनिया वुल्फ हैं, एडोलस हक्सले हैं, डी एस लॉरेंस हैं, उसके अलावा सॉमरसेट मॉगम है। तो इन्होंने भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दिया था इस सेंचुरी को। इसके बाद आती है कंटेम्प्रेरी एज जो कि अभी तक चल रही है। तो ये थी आपकी history of English literature. I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा इस वीडियो को देखने में। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो हमारे Telegram channel पे मिल जाएगी, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है। इसके अलावा मैं एक बात और बताना चाहूँगा, अगर आप tgt/pgt की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे grammar जो है वो पूरी करा दी गई है, 25 से 30 क्लास हैं, आप उनको देख सकते हैं। बहुत ही शॉर्ट वीडियोज़ हैं और लेकिन सिलेबस पूरा कवर किया गया है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी छोड़ा है। तो बहुत ही मज़ा आएगा उन वीडियोज़ को आपको देख के, और बहुत सारी नॉलेज बहुत कम टाइम में देने की कोशिश की गई है। So thanks for watching this video, please subscribe the channel. हुआ क्या था, after the defeat of Harold the last Saxon king by William, who was the conqueror of Normandy, France, the Anglo-Saxon period finally came to end. तो हैरोल्ड की डिफीट के साथ ही एंग्लो सैक्सन पीरियड था वो फाइनली ख़त्म हो गया। और जो नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट था, नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट क्या था, जो बैटल ऑफ हेस्टिंग्स हुआ था between William and Harold in 1066, उसी को हम नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट के नाम से जानते हैं, क्योंकि फाइनली उसमें नॉर्मन्स जो थे वो विक्टोरियस हुए थे। तो इसके साथ ही एक नया एरा जो था वो शुरू हुआ in the history of English literature. Norman जो थे they brought with them their rich French culture and language, वो अपने साथ अपना कल्चर और लैंग्वेज साथ लेके आए। Since the Anglo-Norman period belong to Middle Ages or medieval times in Britain history, so it is also called Middle English period in the history of English literature. अब इस दौर में एक चीज़ और हुई थी, जो लैंग्वेज थी एंग्लो सैक्सन्स की ओल्ड english, उसको दबाया गया। It became the language of poor and powerless people, while Norman French become the language of the rich. आप समझ में आए, जब भी कोई कहीं पे इन्वेड करता है, ऐसे अंग्रेज भारत में आए थे तो वो अपनी लैंग्वेज लेके आए थे, हम पे अपनी लैंग्वेज थोप के गए और आज तक हम वही पढ़ रहे हैं। ऐसे ही जब नॉर्मन्स इन्वेड किए थे वहाँ पे तो वो अपनी लैंग्वेज लेके गए, उन्होंने वहाँ पे अपनी लैंग्वेज इम्पोज की, जो उनकी लैंग्वेज थी उसे दबा दिया। जो ओल्ड english थी वो बस गरीबों और जो पावरलेस पीपल थे उन्हीं की भाषा रहेगी। जैसे इंडिया में क्या हुआ था, जब अंग्रेज़ आए थे तो जितनी भी चीज़ें ऑफिशियली होती थी, जो कोर्ट चलते थे या फिर जो भी आधिकारिक चीज़ें होती थी, वो किसमें होती थी? वो english में होती थी। तो english एक तरह से उस टाइम पे पढ़े लिखों की भाषा बन गई थी और हिंदी कैसी भाषा बन गई थी? गंवारों की। जो ब्रिटिशर्स थे वो उसको तवज्जो नहीं दिया करते थे। तो इसीलिए भारतीयों को भी english सीखनी पड़ी कानून के दांव पे सीखने के लिए और ब्रिटिशर्स से लड़ने के लिए। तो जब उनकी लैंग्वेज को दबाया गया, कल्चर को दबाया गया, तो जो एंग्लो सैक्सन हॉस्टिलिटी थी towards Norman, that turn into the national unity. जैसे जब अंग्रेज़ भारत में आए थे तो क्या हुआ था, भारत बहुत सारे हिस्सों में बटा हुआ था, अलग अलग जातियों में, समुदायों में, धर्म में। लेकिन बाद में क्या हुआ, अंग्रेज़ों ने सबके साथ एक जैसा ही व्यवहार किया तो सब इकट्ठे होकर अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गए। उससे भारत में एक राष्ट्रीयता का भाव पैदा हुआ। इसी तरह से जो एंग्लो सैक्सन हॉस्टिलिटी थी वो भी एक नेशनल यूनिटी में बदल गई। अब अगर बात करें the most popular form of writing for the Anglo Normans, तो वो थे chronicles, religious and didactic writing, poetry, romances and drama. अब नॉर्मन्स जो थे, they introduce romantic tales of love and adventure in literature. Romance became the most popular form of literature during the Anglo Norman और मिडिल english पीरियड। जो एंग्लो नॉर्मन पीरियड था उसमें जो क्रोनिकल्स थे that become a well established form of writing. These chronicles basically recorded the history of kings. In chronicles में बेसिकली क्या था, कुछ नहीं, हिस्ट्री ऑफ किंग्स का क्या था, रिकॉर्ड था। Another remarkable achievement of the middle English period was religious और डिडक्टिक राइटिंग। इस दौर में रिलीजियस और डिडक्टिक राइटिंग, डिडक्टिक समझते हो ना, उपदेशात्मक, जो किसी को प्रीच करने के पर्पज से लिखी जाती हैं। तो इस कैटेगरी में क्या क्या है, mystery and morality and miracle plays. तो ये मिस्ट्री और मिरेकल प्लेज क्या थे, सबसे पहले तो दोनों के बीच में डिफरेंस क्लियर होना जरूरी है। मिस्ट्री प्लेज जो थे they were based on subject taken from Bible, मतलब जो बाइबल की टीचिंग्स थी, बाइबल की कहानियाँ थी, उन पे बेस्ड थे क्या, मिस्ट्री प्लेज। वाइल जो मिरेकल प्लेज थे they depicted the lives of the saints, मतलब जो सेंट्स की लाइफ होती थी उस पर आधारित जो प्लेज थे those were miracle plays. अगर आपको कोई भी बैकग्राउंड नहीं जा रहा है सो प्लीज़ इग्नोर इट। तो मिस्ट्री और मिरेकल प्लेज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इनके बीच का डिफरेंस जो है वो क्लियर होना चाहिए। एक बार फिर से समझ लो, जो मिस्ट्री प्लेज थे वो बाइबल की टीचिंग से रिलेटेड थे और मिरेकल प्लेज जो थे they were based on the lives of the saints. अब अगर बात करें इस टाइम के कुछ फेमस पोएट्स की तो उसमें आते हैं Philippe de Thorn, Reginald of Canterbury, Hilarius, Benoit de Saint Maur, William Langland and John Gower. तो ये जो हैं ये कुछ फेमस पोइट हैं ऑफ एंग्लो नॉर्मन पीरियड। अब इसी दौरान एंग्लो नॉर्मन पीरियड में ही एक एज आती है, एज ऑफ चौसर। अब इसको अलग से हम एक एज क्यों पढ़ते हैं, हम इसको एंग्लो नॉर्मन पीरियड में एक अलग से एज पढ़ते हैं, वो भी चौसर के नाम से। चौसर एक पोएट थे जिनका नाम था, पूरा नाम था ज्योफ्री चौसर। तो इसको हम एक अलग से एज क्यों पढ़ते हैं, ऐसा क्या था इस एज में और चौसर ने ऐसा क्या किया था। सबसे पहले तो इन्होंने जो यूनिक काम किया था वो किया था ओल्ड english का प्रयोग। जैसा कि अभी हमने बताया जो ओल्ड english थी वो दबे कुचलों की भाषा बन गई थी, लेकिन चौसर ने पहली बार ओल्ड english डायलेक्ट का यूज करके इतनी अच्छी पोइट्री लिखी थी that was unmatchable, और उन्होंने इसको ओल्ड english को एक नई पहचान दी नई आइडेंटिटी दी। क्योंकि अभी तक जितना भी लिटरेचर लिखा जाता था, जो भी काम होता था, वो नॉर्मन फ्रेंच लैंग्वेज में होता था, लेकिन चौसर ने डेयरिंग की ओल्ड english लैंग्वेज में लिखने की और उनकी जो पोइट्री थी वो लोगों द्वारा बहुत पसंद भी की गई। और अगर आप आज भी चौसर को पढ़ेंगे तो आपको उनके वर्क बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेंगे कि कैसे इतने पुराने टाइम में इतने अच्छे तरीके से किसी पोएट ने चीज़ों को एक्सप्लेन किया है, वो भी पोइट्री के माध्यम से। तो towards the end of the middle English period, the age of Chaucer covering the period from 1343 to 1450, ये जो थी वो मोस्ट सिग्निफिकेंट टाइम पीरियड है in the literary history of English literature. आप देखिए, आपको 1500 तक कोई भी ऐसा टाइम पीरियड नहीं मिलेगा जो, जो History of English literature में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो या जो हमें पढ़ना है, लेकिन जो आपको एज ऑफ चौसर जो है वो पढ़नी रहेगी, उनके वर्क्स भी आपको पढ़ने रहेंगे। हालांकि आपके tgt pgt के सिलेबस में तो चौसर नहीं लगे हुए हैं, लेकिन बहुत सारे एग्जाम हैं जिसमें चौसर को पूछा जाता है, तब आपको उन्हें पढ़ना पड़ेगा। Chaucer made a fresh and distinct beginning in English literature and became the father of English literature as well as the father of English poetry. इन्हें फादर ऑफ English literature भी कहा जाता है और फादर ऑफ english पोइट्री भी कहा जाता है। अब अगर चौसर के मोस्ट सिग्निफिकेंट वर्क की बात करें तो डैट वाज कैंटरबरी टेल्स। बहुत ही अच्छी पोइट्री है ये, आप कभी पढ़ना इसको। It is the collection of stories related by the pilgrims of different sections of the society. इसमें क्या था, पिलग्रिम्स थे वो एक रिलीजियस पिलग्रिम पे थे और वो जा रहे थे थॉमस बेकेट की श्राइन पे जो कि कैंटरबरी में है। जो पिलग्रिम्स थे वो समाज के हर हिस्से से आए थे और उन्होंने जो अपनी कहानी शेयर की तो उससे जो उस समय का जो सोसाइटी थी हमें उसके बारे में पता चलता है इनकी कैंटरबरी टेल्स के माध्यम से। अच्छा, मैं आपको बता दूं थॉमस बेकेट कौन थे। थॉमस बेकेट एक आर्क बिशप थे कैंटरबरी में, जिसे हेनरी सेकेंड के जो सोल्जर्स थे उनके द्वारा मार दिया गया था। तो after Chaucer there came a decline in English poetry for about hundred years. The period from 1400 to Renaissance was bereft of quality literature and this period from 1400 to 1500 is also known as barren age of English literature. अब आप सोच के देखिए, चौसर गए और उसके बाद एक शार्प डिक्लाइन आया english पोइट्री में, मतलब एक तरह से लिखन, लिखी जानी बंद हो गई एक तरह से। 100 सालों तक कोई भी अच्छी क्वालिटी की लिटरेचर प्रोड्यूस नहीं की गई। जो भी प्रोड्यूस की गई that was imitated from Chaucer और other poets, there was nothing new. Okay, मतलब सब कॉपी कैट जैसा था। तो आप सोच के देखो 100 सालों तक ऐसा हुआ। आप ऐसे इमेजिन करो 1947 में इंडिया आज़ाद हुआ, अगर उसके बाद से कोई भी सिनेमा ना होता, टीवी ना होता, मोबाइल फ़ोन्स ना होते, इंटरनेट ना होते और ना ही कोई लिटरेचर होता, तो सोचो आपकी ज़िंदगी कैसी होती। तो उस टाइम के लोगों की ज़िंदगी कैसी रही होगी। 100 साल एक लंबा टाइम पीरियड होता है, ऐसा नहीं है छोटा मोटा, सुनने में 100 लग रहा है, आप सोच के देखो 100 साल कितने बड़े होते हैं। लेकिन फिर क्या हुआ, उसके बाद आता है हमारा रेनेसां पीरियड 1500 से 1660 तक।
अब जो रेनेसां था वो क्या था? रेनेसां का हिंदी में मतलब होता है पुनर्जागरण, english में बोले तो रिवाइवल और रीबर्थ और re awakening of human mind. जैसे कि इंडिया में हुआ था in the beginning of the nineteen century, जो पुनर्जागरण काल था, आपने राजा राम मोहन राय का नाम सुना होगा, ब्रह्म समाज का नाम सुना होगा, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, इन सारे लोगों का आपने नाम सुना होगा। ये जुड़े हैं इंडियन रेनेसां से, क्योंकि जो इंडियन सोसाइटी थी उसमें बहुत सारी बुराइयां थीं, तो इन सारी बुराइयों कुरीतियों से लड़ने के लिए इन लोगों ने आवाज़ उठाई और फाइनली रिफॉर्म भी, एक चेंज भी ये लोग लेके आए, सोसाइटी में बदलाव भी लेके आए। इसी तरह जो यूरोप में रेनेसां था वो बहुत पहले ही शुरू हो चुका था, आज से 400-500 साल पहले। इसकी शुरुआत हुई थी in Italy in fourteen century and from there it spread throughout the Europe and reached England in the fifteen century. तो जब ये इंग्लैंड पहुंचा तो वहाँ के लोगों पे भी इसका असर पड़ा, लोगों ने पढ़ना शुरू किया, वो पुराने कस्टम्स रीति रिवाजों से बाहर निकले, उन्होंने सोचना शुरू किया। पहले जो लोग थे वो हायर अथॉरिटी के अकॉर्डिंग चलते थे कि जो उन्होंने कह दिया वही करना है। रेनेसां में क्या हुआ, लोगों ने सोचना शुरू किया एक नए सिरे से, क्या गलत है क्या सही है। उन्होंने अपने विवेक का इस्तेमाल करना चालू किया, लिटरेचर को पढ़ना चालू किया, ना कि सिर्फ क्लासिकल लिटरेचर को बल्कि और जो जैसे इटली में जो लिखा जा रहा था, फ्रांस में जो लिखा जा रहा था, सारी चीज़ों को उन्होंने पढ़ना चालू किया, ट्रांसलेशन चालू हुए। इवन बाइबल जो थी उसके भी ट्रांसलेशन जो थे वो उस टाइम पे चालू हुए। ऐसा नहीं था कि जो चर्च ने बता दिया बस हमने मान लिया। उस टाइम पे लोगों ने पढ़ना शुरू किया खुद से रिलीजियस टेक्स्ट को कि वाकई में उनमें लिखा गया है। तो इससे क्या था, एक तरह से ये एक ड्रेस्टिक चेंज था और इसमें लिटरेचर इतना ज़्यादा फ्लोरिश हुआ था उस टाइम पे। जैसे जो 1558 से 1603 तक की एज है, इसको हम एलिजाबेथन एज बोलते हैं, that was the golden age in the history of English literature. तो चलिए पढ़ते हैं रेनेसां को। Renaissance period in the history of English literature is also known as Elizabethan period और द एज ऑफ शेक्सपियर। अब आप सोच के देखो, शेक्सपियर जैसा महान पोएट, महान ड्रामेटिस्ट इस एज में बॉर्न हुआ था। It is in fact the golden age in the history of English literature. Renaissance का मतलब क्या होता है? रिवाइवल और rebirth. As a result the darkness of the Middle Ages was replaced by the enlightenment of the human mind with the revival of learning which the Renaissance prompted. ठीक है, तो instead of looking up to some higher authority for guidance as was done in the Middle Ages, the writers of the Renaissance found guidance from within. इन्होंने किसी हायर अथॉरिटी से गाइडेंस लेने की बजाय अपने अंदर से इंस्पिरेशन लेना ज़्यादा उचित समझा। अब इसी में एक एज आती है, that is Elizabethan age and that was between 1558 and 1603। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एज है from the point of view of history of English literature, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा हुआ था जिसने लिटरेचर को एक नई ताकत दी थी। अब रेनेसां की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अचीवमेंट क्या थी? ड्रामा। ड्रामा जो ऐसा फ्लोरिश हुआ था ना इस एज में, ऐसा कभी भी ना पहले हुआ था ना उसके बाद हुआ। इस एज में बहुत सारे ग्रेट ड्रामेटिस्ट ने जन्म लिया था। जैसे कि अगर बात करें तो विलियम शेक्सपियर उसमें से एक थे, Christopher Marlowe, Ben Jonson Lyly, George Peele, Thomas Kyd, Robert Greene and many others. ये सारे जो थे वो पैदा हुए थे एलिजाबेथन एज में और इन्होंने बहुत एक से बढ़कर एक ड्रामा लिखे हैं, उनके प्लेज अभी तक परफॉर्म किए जाते हैं। इसके बाद हुआ क्या, 1603 में जो एलिजाबेथ थी उनकी डेथ हो गई, उनको सक्सीड किया जेम्स सिक्स ऑफ स्कॉटलैंड ने और वो बन गए जेम्स फर्स्ट ऑफ इंग्लैंड, वो बन गए किंग ऑफ इंग्लैंड। तो उन्होंने जो रूल किया था 1603 से 1625 तक, और उसके बाद उनको जो सक्सीड किया था वो किया था चार्ल्स फर्स्ट ने। अब जो चार्ल्स फर्स्ट का टाइम था, सबसे पहले तो बता दूं जो जेम्स फर्स्ट का जो रेन थी उसको हम जैकोबियन एज के नाम से जानते हैं, that lasted up to 1625। उसके बाद जो थे वो चार्ल्स फर्स्ट जो थे वो बने किंग ऑफ इंग्लैंड। तो चार्ल्स फर्स्ट के टाइम जो था वो इंग्लैंड में बहुत ज़्यादा केओस हुई थी। क्यों केओस हुई थी, और बहुत अच्छी कहानी है ये, इस कहानी के माध्यम से आप चीज़ों को कनेक्ट कर पाएंगे। तो सबसे पहले जानते हैं, धीरे धीरे पढ़ते हैं। Charles First succeeded his father James in 1625 as the King of England. Both his father James First and Charles himself believed in the divine right of the kings. This meant that they thought as king they were above the law and had been chosen by God. देखो चार्ल्स फर्स्ट और जेम्स फर्स्ट दोनों ऐसा मानते थे डिवाइन राइट ऑफ किंग में, they believed in the divine right of king. अब ये होता क्या है, ये होता है, इसका मतलब होता है कि जो किंग और क्वीन होते हैं they are above the law, मतलब वो लॉ से बच सकते हैं, कानून से ऊपर हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, उन पे कानून लागू नहीं होगा। वो ऐसा मानते थे, they were chosen by the God, लेकिन ऐसा वास्तव में नहीं था। लेकिन चूंकि वो किंग हैं तो उन्होंने जो कह दिया वो होना है। तो चार्ल्स फर्स्ट के टाइम में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई थी जिनसे जो प्यूरिटन्स थे पहले तो वो नाराज़ हो गए, और इंग्लैंड की जो कॉमन पब्लिक थी वो भी बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई थी चार्ल्स फर्स्ट से। अब ऐसा हुआ क्यों? तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं क्रिश्चियनिटी जो है उसकी दो ब्रांचेज हैं, एक तो है प्रोटेस्टेंट्स और दूसरा है रोमन कैथोलिक। तो जो रोमन कैथोलिक थे उन्हीं से परेशान होके एक नई ब्रांच निकाली गई क्रिश्चियनिटी की, that was Protestants. उसमें सुधार करने के लिए जो रोमन कैथोलिक चर्च थे उसमें रिफॉर्म करने के लिए प्रोटेस्टेंट्स जो थे वो आए थे। लेकिन जो प्यूरिटन्स थे वो कैसे आए? उन्हें लगता है जो प्रोटेस्टेंट जो चर्च है वो भी पूरी तरह से अभी रिफॉर्म नहीं हुए, उसमें और रिफॉर्म की आवश्यकता है, तो इसीलिए जो प्यूरिटन्स थे वो एग्जिस्टेंस में आए थे। तो उस समय जो प्यूरिटन्स का इन्फ्लुएंस था वो बहुत ज़्यादा था उस समय की सोसाइटी में। तो हुआ क्या था, चार्ल्स फर्स्ट ने क्या किया था, कैथोलिक हेनरिएटा मारिया से शादी कर ली थी। उन्होंने एक कैथोलिक से शादी कर ली थी, जिससे जो इंग्लैंड की कॉमन पब्लिक और प्यूरिटन्स होते वो बहुत ज़्यादा ही ऑफेंड हो गए। इवन जो उनकी पार्लियामेंट थी उन्होंने भी इस बात का अपोज किया, और जब अपोज हुआ तो चार्ल्स फर्स्ट ने पार्लियामेंट को ही डिजॉल्व कर दिया। अब जब इस तरह की चीज़ें इंग्लैंड में हुई, पार्लियामेंट को डिजॉल्व कर देना, एक कैथोलिक से शादी कर देना, इसके अलावा भी उन्होंने मनी को बहुत ही गलत तरीके से यूज किया था। तो एक तरह से इंग्लैंड के लोग इतने नाराज़ थे कि 1642 में सिविल वॉर सा छिड़ गया और ये चला 1646 तक। उसके बाद चार्ल्स फर्स्ट को पकड़ लिया गया, उन पर ट्रायल किया गया और फाइनली उन्हें गिल्टी जो है वो पाया गया।
अब क्या हुआ? अब जो हुआ वो इंग्लैंड के इतिहास की बहुत ही शॉकिंग घटना रही है। Thirty January 1649 was a day like no other. Winter morning थी। A large crowd of men and women and children assembled in the open street before Whitehall. एक बड़ी सी भीड़ थी बच्चों की, आदमियों की और औरतों की, वो इकट्ठे हुए ओपन स्ट्रीट में वाइट हॉल के सामने। और वो क्या इंतज़ार कर रहे थे? वो इंतज़ार कर रहे थे एक ऐसे इवेंट का जिसने नेशन को हिला के रख दिया। They had turn to watch the execution of their king. वो वहाँ पे आए थे अपने किंग का एग्जीक्यूशन देखने। कभी भी ऐसा नहीं हुआ था कि एक किंग को इतनी बड़ी क्राउड के सामने एग्जीक्यूट कर दिया गया हो। The executioner severed the king's head from his body, killing him instantly. एक ही ब्लो में, एक ही चोट में जो एग्जीक्यूशनर था उसने किंग के हेड को अलग कर दिया उसकी बॉडी से। तो इस तरह का कुछ नज़ारा रहा था। पहली बार किंग को इतनी बड़ी जनता के सामने बिहेड कर दिया गया। अच्छा, इससे एक सीन ध्यान आता है, अगर आप लोगों ने गेम ऑफ थ्रोन्स देखी हो तो सीजन फर्स्ट में क्या होता है, नेड स्टार्क होता है जो किंग इन द नॉर्थ होता है, उसको भी ऐसी बहुत सारी भीड़ के सामने इकट्ठा करके उसका सर जो है उसके धड़ से अलग कर दिया जाता है। तो हो सकता है उस वेब सीरीज़ का ये जो सीन था वो यहीं से इंस्पायर होकर लिखा गया हो। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ ये कि जो प्यूरिटन्स थे they became a major political force in England and came to power as a result of the first English civil war in 1642। 1642 में ये सिविल वॉर शुरू हुआ था और एंड 1646 में एंड हुआ था। अब जो प्यूरिटन्स थे वो बहुत ज़्यादा रिलीजियस थे, उन्हें एक मोरल जो मोरल सोशल ऑर्डर था उसको रिस्टोर करना था। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले उन्होंने थिएटर्स बंद किए इन 1642। उन्होंने इनको कैसा कंसीडर किया, इमोरल। अब जब थिएटर बंद हुए तो क्या हुआ, थिएटर बंद हुए, थिएटर में बेसिकली होता क्या था, ड्रामा जो थे वो परफॉर्म किए जाते थे। लेकिन जब थिएटर ही बंद हो गए तो फिर ड्रामा क्यों लिखे जाएंगे, लोगों ने ड्रामा लिखना बंद कर दिया। जैसे कि मान लो आज सिनेमा हॉल बंद हो जाए, जितने भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म है वो बंद हो जाएं, तो क्या कोई मूवीज़ बनाएगा? नहीं बनाएगा। जब लोग देखेंगे ही नहीं तो बनाएगा कोई क्यों? तो यही हुआ था, उस टाइम थिएटर्स क्लोज कर दिए गए थे। So there was a rapid declines in the writing of dramas. अच्छा, अगर बात करें प्यूरिटन एज के मेजर फिगर की, so that was John Milton. He was born in 1608 and he died in 1674। लेकिन उन्होंने अपनी जो एज में इतने अच्छे वर्क्स लिखे थे, जैसे अगर आपने पढ़े होंगे टीजीटी के सिलेबस में लगे हुए हैं, Paradise Lost, Paradise Regained and Samson Agonistes. इसके अलावा भी बहुत अच्छे प्रोज वर्क जो थे वो इन्होंने लिखे थे। He was a great scholar of classical as well as Hebrew literature. अब ये जो एज थी it was rich in prose as well. Among the great prose writers अगर बात करें तो Francis Bacon, Milton, Robert Burton, Jeremy Taylor, Sir Thomas Browne and Clarendon, तो ये सारे प्रोज राइटर्स भी थे इस एज के।